ये है इंडिया का fastest charging phone, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ Xiaomi के 11i hypercharge की। लेकिन हमारे सामने एक सवाल आता है, क्या सच में 120 वॉट की जो चार्जिंग रहती है क्या सच में इस फोन को 15 मिनट में चार्ज करती है? आखिर आइडियल कंडीशन क्या है? आखिर फोन गर्म होगा तो कितना होगा? कहीं मेरा फोन में कोई ब्लास्ट तो नहीं हो जाएगा? कहीं चार्जर में तो प्रॉब्लम नहीं है? कहीं बिजली का बिल तो ज्यादा नहीं आ जाएगा? यार ऐसी सवालों के आंसर आज हम करने वाले हैं। मस्त वीडियो होने वाला है, देखते रहना। सारी चार्जिंग टेक्नोलॉजीज को हम अब टाइम टाइम पे एक्सप्लेन करते रहते हो, मोबाइल फोन के असली भी पता करते हैं। तो देर किस बात की यार, सब्सक्राइब करो चैनल को यार, फोन का फुल रिव्यू भी आने वाला है तो उसको मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब कर दो इस बात पे। तो सबसे पहले आप बात करते हैं आखिर इस फोन के अंदर 120 वॉट की चार्जिंग इन्होंने डाल दी, लेकिन क्या सच बात है कि 15 मिनट में चार्ज होता है? तो देखो, इसको मैंने मल्टीपल चार्ज डिस्चार्ज करके देख लिया, मतलब फोन की बैटरी को 100 से 1% पे ले गया, 1% के बाद देखा तो फोन को जल्दी डिस्चार्ज हो भी जाता है, फोन स्विच ऑफ भी हो जाता है। लेकिन बात है, क्या फोन 1% से लेकर 100% तक 15 मिनट में जा सकता है? वेल, ये चीज़ यहाँ पे पॉसिबल हो सकती है। अब देखा है तो कैसे, क्योंकि सबसे पहले तो फोन के अंदर बैटरी सेटिंग में दे रखा है कि स्पेशल बूस्ट मोड। अब बूस्ट मोड को आप इनेबल करेंगे तो ज्यादा fast charging निकलेगी और 120 वॉट के चार्जर से अगर आप इसे चार्ज करेंगे, यहाँ पे लगभग मेरी टेस्टिंग के अराउंड 15 से 16 मिनट के टाइम के अराउंड चार्ज हो गया। अब उसके अंदर कंडीशन क्या थी, यहाँ पे मैंने बूस्ट मोड को इनेबल किया था सबसे पहली चीज। उसके बाद बात करें तो फोन जो है वो बूस्ट मोड में हल्का सा गर्म होता है। इवन स्क्रीन पे वार्निंग भी आती है कि आपका डिवाइस वार्म हो सकता है, गर्म हो सकता है, आप नॉर्मल मोड पे स्विच हो जाए। लेकिन हाँ, बूस्ट मोड अगर इनेबल रहेगा तो फोन 15 से 16 मिनट के अंदर चार्ज हो सकता है। लेकिन अब बारी आती है उसमें टेम्परेचर की। जब इस फोन को चार्ज कर रहा था तो नॉर्मली रूम टेम्परेचर पर ही था और रूम का टेम्परेचर इस समय जनवरी चल रहा है, काफी सारे इंडिया में इस समय ठंड पड़ती है, इसलिए रूम का टेम्परेचर अराउंड 20 डिग्री से 24 डिग्री सेल्सियस था, जो कि एक आइडियल कंडीशन होती है। और इस आइडियल कंडीशन में 15 से 16 मिनट में चार्ज हो रहा था। लेकिन ये आइडियल कंडीशन अगर गर्मी हो, यानी कि समर, जब इंडिया में कुछ जगहों पे 40 डिग्री टेम्परेचर होता है और रूम टेम्परेचर 30-35 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने लगता है, उस केस में इसको ज्यादा टाइम लग सकता है, 20, 25 या 30 मिनट तक भी, या फिर मेरे को लग रहा है 30 मिनट थोड़ा ज्यादा हो गया, उससे कम लगेगा, लेकिन ज्यादा टाइम लग सकता है। और रिकमेंडेड ये है कि बूस्ट मोड में जब ज्यादा हीटिंग होती है तो उस पर आप चार्ज ना करें, आप जो रेगुलर चार्जिंग होती है इसकी वो ही चार्ज करें, वो भी 120 वॉट की चार्जिंग रहती है, लेकिन अभी उसको चार्ज करने में 20-22 मिनट या 23 मिनट का टाइम लगता है नॉर्मल कंडीशन के अंदर। लेकिन हाँ, कंडीशन यहाँ पे अभी भी यही है कि जो फोन का जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल होना चाहिए। यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर यूज करते समय वाईफाई ऑन था, और अगर आप चाहते हो कि फोन देखा है तो 15 मिनट तक ही चार्ज हो जाए तो डेफिनेटली आप इसे एयरप्लेन मोड में डाल दें और बैकग्राउंड से सारी ऐप क्लियर कर दो, बूस्ट मोड इनेबल करके रखें और नॉर्मल टेम्परेचर पे है फोन तो हाँ पीछे से थोड़ा बहुत गर्म होगा, लेकिन तब तक ये देखा तो 15 मिनट में चार्ज हो सकता है। तो देखा तो फोन यहाँ पे 15 मिनट में चार्ज हो सकता है, लेकिन लोगों का यहाँ पे कुछ वेरिएशन भी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये चीज डिपेंड करती है रूम टेम्परेचर और चारों तरफ के टेम्परेचर पर भी, या फिर फोन आप इससे पहले क्या करते हैं। अगर आप घंटों तक गेम वगैरह खेल रहे हो तो फोन हल्का सा गर्म है और उस केस में चार्जिंग यहाँ पे स्लो हो सकती है। तो ये एक चीज है। लेकिन मेरी फिर बात दिमाग में आती कि फोन अगर इतनी जल्दी चार्ज हो रहा है तो बैटरी पे क्या होगा यार, बैटरी मेरी ब्लास्ट तो नहीं हो जाएगी?
कहीं battery में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ जाएगी? मतलब मेरी battery है साढ़े चार हज़ार एम एच की, ऐसी मैं चार्ज करता रहा, साल भर में दो हज़ार एम एच की रह गई। तो देखो इस चीज़ को भी यहाँ पे इन्होंने सॉल्व करा। देखो सबसे पहले तो यहाँ पे कोई रेगुलर नॉर्मल battery यूज नहीं करी है, यहाँ पे लिथियम battery के अंदर यहाँ पे इन्होंने ग्राफीन का भी यूज किया और यहाँ पे डुअल सेल battery यूज करी है, यानी कि यहाँ पे पूरी पाँच हज़ार एम एच की battery डाल सकते थे जो उसके रेगुलर 11i में आती है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने two two five zero M H की दो बैटरीज लिए जिसके अंदर ग्राफीन को भी यूज हुआ है, जिससे battery डिग्रेडेशन, battery heating और battery को स्टेबल किया जा सके। और यही एक रीजन है कि इतनी जल्दी यहाँ पे चार्ज हो रहा है। और दो सेपरेट battery को यूज करने का मतलब ये कि 120 वॉट के चार्जिंग अडेप्टर से जब मैं यहाँ पे चार्ज करूंगा तो जो दो बैटरीज रहती है ना वो यहाँ पे उतनी ही जल्दी चार्ज होंगे जितनी एक battery 60 वॉट के अंदर चार्ज होती है, यानी कि 120 वॉट वहां से लेता है, फिर डुअल चार्जिंग या डुअल चार्जिंग पंप रहता है उसके थ्रू यहाँ पे दो battery पैरेलली यहाँ पे चार्ज की जाती है, इसलिए इतनी हाई स्पीड को यहाँ पे अचीव किया जा सकता है। इसके साथ ही 120 वॉट के चार्जिंग का जो यूज रहता है ना, यहाँ पे आप किसी इन्वर्टर वगैरह से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। रेगुलर जो इंडियन करंट होता है 220 वोल्ट का 50 हर्ट्ज वाला, वो अगर आ रहा है तो कोई इशू नहीं है, चार्जर भी अच्छे तरीके से काम करेगा, इन्वर्टर पर भी चलेगा और यहाँ तक कि बिजली का बिल भी उतना ही आएगा जितना एक फ़ोन को फुल चार्ज करने में आता है। कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं होने वाली यहाँ पे। इसी के साथ ही यहाँ पे देखा जाए तो चार्जिंग की टेक्नोलॉजी भी थोड़ी अलग है। यहाँ पे इन्होंने बोला है एम आई एफ सी, लेकिन कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो चार्जिंग हो रही है ऐसी नहीं हो रही कि नॉर्मली क्या होता है कि आपकी 80% तक battery यहाँ पे चार्ज होती है, लेकिन 80% से 100% जाते समय यहाँ पे ट्रिकल चार्जिंग हो जाती है ना। कहते हैं कि मतलब 30 मिनट में आपका मेरा फोन 80% चार्ज हो गया, लेकिन उसके बाद बाकी 20% होने में आधा घंटा और लग जाता है। इस टाइप की चीजें हुई होंगी ना आपके साथ। ये चीज यहाँ पे ना करते हुए यहाँ पे जो पूरी battery हो रही है इसकी ऑब्वियसली 80 टू 100% थोड़ा सा स्लो रहेगा यहाँ पे, लेकिन ये उतना ट्रिकल चार्जिंग नहीं रहेगी जैसे आपको रेगुलर यहाँ पे देखने को मिलती थी। ये एक चीज है। इसके साथ ही ये चीज इन्होंने अचीव कैसे करी, मल्टीपल कैथोड और एनोड की। रेगुलर battery में एक कैथोड एक एनोड रहती है, कुछ लोग दो कैथोड दो एनोड यूज करते हैं, यहाँ पे मल्टीपल कैथोड मल्टीपल एनोड्स को यूज किया जा रहा है जिससे ज्यादा जल्दी battery को यहाँ पे चार्ज किया जा सके। तो ये एक चीज है जहाँ पे battery जल्दी चार्ज हो सकती है। इसके साथ ही बारी आती है यहाँ पे लाइफ स्पैन की कि एग्जैक्टली battery का लाइफ स्पैन कैसा होगा। अब ऑफिशियल स्टेटमेंट की बात माने तो यहाँ पे यह है कि 800 चार्ज डिस्चार्ज साइकिल को खेल सकता है, जिसके अंदर 800 के बाद यहाँ पे जो battery की हेल्थ रह जाएगी वो रह जाएगी यहाँ पे 80%। अब यहाँ पे यह रहता है कि चार्ज डिस्चार्ज साइकिल को लेके एक मिसकंसेप्शन है कि 0 टू 100 जाएंगे वो एक पूरा चार्ज साइकिल डिस्चार्ज साइकिल माना जाएगा, लेकिन ये चीज गलत है। एग्जैक्टली 50 टू 60% battery है और उसके बाद भी आपको चार्ज डिस्चार्ज करो तो वो चीजें भी चार्जिंग डिस्चार्जिंग की साइकिल में इंक्लूड होती है और उसके बाद battery डिग्रेड होगी 80% तक की। अब मान लो आप इसे रेगुलर नॉर्मल तरीके से यूज करते हो और रोजाना एक बार चार्ज डिस्चार्ज आप कर रहे हो तो वो एक साइकिल में रहेगा, तब भी देखा तो काफी लंबे समय तक झेल सकता है। रेगुलर बैटरीज में 400 से 500 साइकिल के अंदर 60 टू 70% का डिग्रेडेशन हो जाता है, लेकिन यहाँ पे इस चीज को कम करने की कोशिश की गई है।
तो कहने का मतलब ये कि जो चीज़ यहाँ पे मिल रही है रेगुलर बैटरी चलती है उतना ही लंबा चलेगी और हो सकता है शायद उसे थोड़ा ज़्यादा चले। इसके साथ ही यहाँ पे 120 वॉट का चार्जर है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, काफ़ी ज़्यादा भारी लगता है, लेकिन चार्जर देखा तो सही है। और बात किया तो चार्जर में भी स्पेशल प्रोटेक्शन लगी है और फोन में भी लगी है। इवन यहाँ पे आपको स्पेशल केबल भी यूज़ करनी है। केबल की लेंथ मेरे को पर्सनली थोड़ी सी छोटी लगी, थोड़ी लंबी होती तो बेटर रहता। लेकिन एक छोटी सी बात यहाँ पे ये कि चार्जर भी वैसा ही होना चाहिए, केबल भी वही होनी चाहिए, मोबाइल फ़ोन भी होना चाहिए, सारी चीज़ें आपस में जब कंपैटिबल होती हैं, फ़ोन जो रहता है वो चार्जर के साथ टॉक करता है यहाँ पे और सब सारी चीज़ें वेरीफाई होती है, चार्जिंग केबल तक वेरीफाई होती है, तभी 120 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट करता है। यहाँ पे मैंने अलग अलग चार्जिंग केबल को भी लगाया, यहाँ पे मैंने ओप्पो की केबल, वन प्लस की केबल, वीवो, यहाँ पे आईको की केबल को भी यूज़ किया। देखा तो उस समय जो रेगुलर Xiaomi की जो नॉर्मल चार्जिंग होती है ना, fast charging कहते हैं, रैपिड चार्जिंग जो भी रहता है नाम, वो यहाँ पे आ रही थी, वो यहाँ पे काम कर रही थी। लेकिन जो 120 वॉट की चार्जिंग है वो सिर्फ इसकी केबल से ही कम कर रही थी। इसके साथ ही इसके चार्जर को मैंने अपने मैकबुक से भी कनेक्ट किया, मैकबुक भी यहाँ पे पावर नहीं ले रहा था, चार्ज हो रहा था, लेकिन मैं बता सकता हूँ 120 वॉट पे चार्ज नहीं हो रहा था, ये यूएसबी पावर डिलीवरी का यूज करके चार्ज हो रहा था। थोड़ा स्लो हो रहा था रेगुलर मैकबुक के चार्जर से, लेकिन यहाँ पे चार्ज हो रहा था। डेफिनेटली इससे आप दूसरे जो हाई एंड डिवाइसेस हो उनको भी यहाँ पे आप चार्ज कर सकते हैं। और ट्रैवल करते समय इकलौता चार्जिंग अडेप्टर आपको कैरी करना पड़ता, तो ये वो चीज़ हो सकती है कि एक चार्जिंग अडेप्टर से सारी चीज़ें चार्ज कर लो, तो ये एक बात है। लेकिन सवाल आता अब यहाँ पे प्रोटेक्शन क्या कि एग्जैक्टली यहाँ पे प्रोटेक्शन कितनी दी गई या सेफ कितना है यहाँ पे। अब देखा तो यहाँ पे मल्टीपल चीजें देखा जाए तो सबसे पहले तो यहाँ पे चार्ज करते समय हाई करंट का यहाँ पे यूज किया जाता है और रियल टाइम में करंट और वोल्टेज को मॉनिटर किया जाता है ताकि कोई भी फ्लक्चुएशन ऑफ वोल्टेज और करंट में वो तुरंत डिटेक्ट किया जा सके और चार्जिंग को रोका जा सके। इसके साथ ही यहाँ पे जो ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम या फिर ओवर टेम्परेचर हो गया, एक्सेसिव हीटिंग हो गई या एक्सेसिव कूलिंग हो गई, उसके अलग अलग प्रोटेक्शन लगी गई है। इवन ये भी बोला गया कि माइनस टेन डिग्री सेल्सियस में काम करेगा, लेकिन ये भी बोला गया कि माइनस टेन डिग्री सेल्सियस में 120 वॉट की चार्जिंग काम नहीं करेगी, ये सिर्फ 12 वॉट की करेगी। कहने का मतलब है कि अगर ideal current, ideal temperature, ideal सारी चीजें हैं तो यहाँ पे 15 मिनट के अंदर चार्ज हो सकता है फोन। लेकिन कोई भी चीज़ अगर ऊपर नीचे है तो फोन को सेफ रखने के लिए, चार्जर सेफ रखने के लिए, पूरे एनवायरनमेंट को सेफ रखने के लिए चार्जिंग स्पीड्स यहाँ पे कम हो जाएंगी जब भी कोई भी वेरिएशन आएगा, स्पेशली टेम्परेचर वगैरह में। इसलिए देखा है तो फोन के अंदर आपको real time temperature monitoring system है जो रियल टाइम में टेम्परेचर को मॉनिटर करता है। यहाँ पे आपको डबल ओवर चार्ज प्रोटेक्शन रहती है कि बैटरी का जो चार्जिंग वो कंसिस्टेंटली मेंटेन रहे और ऐसा नहीं रहे कि फोन यहाँ पे चार्ज हो गया लेकिन फिर भी उसमें करंट जाता जा रहा है जिससे बैटरी आगे चल के ब्लास्ट ब्लास्ट हो जाए। इस टाइप की चीजें रोकने के लिए एक्स्ट्रा केयर ली गई है और एक्स्ट्रा स्टेप ली गई है। और यहाँ पे 34 प्रोटेक्शन के फीचर्स लगाए गए हैं, जैसे कि जो फोन है वो ओवर हीट होते समय यहाँ पे खुद ब खुद शट डाउन हो सकता है। यहाँ पे यूएसबी का जो इनपुट में करंट आ रहा है उसके लिए अलग प्रोटेक्शन लगा है। यूएसबी इनपुट में अगर अंडर वोल्टेज हो गया उसके लिए प्रोटेक्शन लगी है। यहाँ पे ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन, यहाँ पे केबल का जो इंक्रिप्शन होता है उसकी प्रोटेक्शन, यानी कि हर एक लेवल पे यहाँ पे स्पेशल टाइप की प्रोटेक्शन को लगाया गया है जिससे फोन को यहाँ पे इजीली और आसान तरीके से चार्ज किया जा सके। अब तो ओवरऑल कहने का यहाँ पे सिंपल सा मतलब ये है कि अगर आप फोन को यहाँ पे यूज करते हो, मान लो 11i hypercharge या फिर इनका फ्यूचर में जो 11T Pro आ रहा है उसमें भी 120 वॉट की चार्जिंग आएगी। अब इन सब फोन्स का अगर आप यहाँ यूज कर रहे हो 120 वॉट के चार्जर से, नॉर्मली आप यूज़ करो, आपका फ़ोन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जल्दी चार्ज होगा। ऐसा नहीं कि आपको जीरो परसेंट, वन परसेंट ही करना है, आप जैसे नॉर्मल फ़ोन यूज़ करते थे करते रहो, लेकिन हाँ आपके फ़ोन में चार्जिंग की स्पीड ज़्यादा रहेगी। बूस्ट मोड तब है अगर आप कोई एंथुसियास्ट या फ़ोन आप चाहते हो कि जल्दी से जल्दी चार्ज हो जाए तभी आप इनेबल करें। रेगुलर यूज़ में बिल्कुल इनेबल ना करें, फ़ोन ज़्यादा गर्म होगा और देखा तो ये रिकमेंड भी नहीं किया जाता, इससे आपके ओवरऑल फ़ोन की लाइफ यहाँ पे कम हो सकती है। मैं यहाँ कहूँगा सेफ तो है, लेकिन इतना ज़्यादा आइडियल नहीं कि आप इस चीज़ को यहाँ पे यूज़ करें। बूस्ट मोड डिसेबल करके रखो, नॉर्मली चार्ज करें, वही चीज़ यहाँ पे बेटर रहेगी। बूस्ट मोड दिखाने के लिए हमें काफ़ी अच्छा लगता है कि रेगुलरली हम फ़ोन को चार्ज कर रहे तो इतनी जल्दी हमारा फ़ोन चार्ज हो गया, लेकिन ये चीज़ मेरे को इतनी ज़्यादा प्रैक्टिकल लगी, रेगुलर चीज़ यहाँ पे ज़्यादा प्रैक्टिकल है। तो कहने का मतलब है कि अगर आइडियल केस हो, सारी कंडीशन अगर आइडियल हो तो फ़ोन यहाँ पे चार्ज हो सकता है। लेकिन देखने वाली बात होगी जब इंडिया में ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो यहाँ पे स्पीड्स कितनी आती है, लेकिन अगर आपके दिमाग में सेफ्टी कंसर्न है तो वो चीज़ यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। सेफ्टी की तो ख्याल यहाँ पे अच्छे तरीके से रखा गया। और इसके साथ ही पर्सनली मेरा ओपिनियन है कि कुछ लोगों का कहना था कि साढ़े चार हज़ार एम एच की बैटरी यहाँ पे छोटी है, लेकिन यहाँ पे मैंने इसे टेस्ट किया, लगभग साढ़े सात घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम दे दिया था यहाँ पे। जिन लोगों को पता है स्क्रीन ऑन टाइम क्या है, तो देखा तो उस हिसाब से तो काफ़ी सही बैटरी मिल रही है। लेकिन हाँ, जो उसका जो रेगुलर वर्जन आता है सिक्सटी सेवन वॉट चार्जिंग और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ, वो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा बेटर लगा कि वहाँ पे fast charging भी सही साथ देखने को मिल रही है और बैटरी भी अच्छी देखने को मिल रही है। लेकिन कहने का मतलब है कि अभी एक जो चीज़ यहाँ पे हो रही है कि 120 वॉट की चार्जिंग आपको देखने को मिल रही है, बदले में सेक्रीफाइस हो रहा है थोड़ा बैटरी के ऊपर। बैटरी डुअल सेल करते समय बैटरी का साइज छोटा हो रहा है। अगर कुछ ऐसी चीज़ हो कि बैटरी यहाँ पे बड़ी कर दी, साढ़े चार हज़ार को उठा के कर दिया, पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार एम एच की, और फिर वन ट्वेंटी वॉट से चार्ज कर रहे हैं और बोल रहे हैं पंद्रह मिनट नहीं आधे घंटे में सात हज़ार एम एच फुल चार्ज हो जाएगा, ये सब चीज़ें हो तो फिर मजा आए। क्योंकि फिर क्या होगा ना कि प्रैक्टिकल मिल जाएगा कि आपको ये सोचने की जरूरत नहीं कि फ़ोन आपका जल्दी डिस्चार्ज हो रहा है या फिर इसको मैं दो दिन तक चार्ज नहीं करूँ तो वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, और जैसी मैं लगाऊँ वैसे ही तुरंत यहाँ पे मेरा फ़ोन चार्ज हो जाए। शायद हम उस डायरेक्शन में बढ़ चुके हैं और उस डायरेक्शन की जो शुरुआत है वो यहाँ पे हो चुकी है। और जो 120 वॉट का एक ज़माना है ना, मैं आपको बता सकता हूँ धीरे धीरे 120 वॉट या हो सकता है इसके ऊपर की चार्जिंग बहुत ही जल्दी आपको कॉमन ट्रेंड देखने को मिले इंडियन मार्केट में। देखते हैं आने वाले फ्यूचर में क्या रहता है। लेकिन ये कहानी Xiaomi 11 Hypercharge की। बाय द वे ये फोन है अभी भी टेस्टिंग के अंदर है, फुल रिव्यू का वेट करो, बहुत ही जल्दी आने वाला है। कोई क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपको उस वीडियो में मिलता हूँ। मिस नहीं करना चाहते चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.